आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ एसएसटी का हिस्ट्री बुक से chapter number two nationalism in India. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। लास्ट चैप्टर में हमने पढ़ा था nationalism in Europe chapter number one में। ठीक है, उसमें हमने देखा था कि कैसे नेशन स्टेट्स का फॉर्मेशन होता है। हमने देखा था कि लोग ये अंडरस्टैंड करना स्टार्ट कर चुके थे कि वो कौन थे, वो सब एक ही, सबका आइडेंटिटी एक ही है, सेंस ऑफ कलेक्टिव बिलोंगिंग, ये चीज़ उनमें फीलिंग आ रहा था। नए सिम्बल्स लेके आए जा रहे थे, नए सॉन्ग्स, नए आइडियाज़, ये सब लोगों को क्या कर रहे थे, बाइंड कर रहे थे और एक कंट्री बनाने में हेल्प कर रहे थे। लेकिन इंडिया और भी इंडिया जैसे जो बाकी कॉलोनीज थे, कॉलोनी मतलब जो गुलाम देश, यूरोपियन कंट्री ने कई सारे कई सारे देशों को गुलाम बना के रखा था, जिसमें से इंडिया भी एक था ना। तो इंडिया और कई सारे गुलाम देश, यहाँ पे नेशनलिज्म का कॉन्सेप्ट डेवलप होना एक अलग तरीका का था। कैसे अलग तरीके से यहाँ पे डेवलप हुआ, देखिए। In India and as in many other colonies, the growth of modern nationalism is intimately, intimately का मतलब होता है closely connected to the anti-colonial movement. यहाँ पे देशभक्ति का भावना कैसे डेवलप हुआ? एंटी कॉलोनियल मूवमेंट के द्वारा हुआ। यहाँ पे लोग ब्रिटिश को, इंडिया के केस में बात कर रहे हैं कि यहाँ पे लोग ब्रिटिश को अपोज करते करते लोग यूनाइट हो गए और सोचे कि हम लोग का सबका मकसद जो है वो एक ही है और हम सब एक ही टाइप के लोग हैं और हम लोग का एक ही उद्देश्य है, वो क्या है, ब्रिटिशर्स को इंडिया से भगाना। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पे नेशनलिज्म का भावना डेवलप हुआ। समझ रहे, हम लोग का नेशनलिज्म और यूरोप का नेशनलिज्म का भावना डेवलप होने का प्रोसेस जो है वो अलग है। People began discovering their unity in the process of their struggle with colonialism. वो यहाँ पे लिखा हुआ है, पीपल लोग यूनिट यूनाइट या फिर यूनिटी महसूस करना कब स्टार्ट किए, जब वो लोग स्ट्रगल कर रहे थे अगेंस्ट द कॉलोनियलिज्म। ठीक है, कॉलोनिज्म मतलब गुलाम बनाना किसी को। The sense of being oppressed under colonialism provided a shared bond that tied many different groups together. वही बात फिर से यहाँ पे लिखा है कि सब कोई ऑपरेस्ड हो रहे थे, सब कोई पीड़ित हो रहे थे अंडर द कॉलोनियलिज्म. ठीक है, गुलामी में सब कोई परेशान हो रहा था, इस वजह से ये एक शेयर्ड बॉन्ड जो कई सारे लोगों को, कई सारे ग्रुप्स को एक साथ बाइंड कर दिया। समझ रहे, सब लोग यूनाइट हो गए। तो इस तरीके से यहाँ पे नेशनलिज्म का भावना डेवलप हुआ। लेकिन ये जो अलग अलग ग्रुप्स थे जो एक साथ लड़ रहे थे अंग्रेज के खिलाफ, इन सब ग्रुप का ग्रुप पर इफेक्ट्स जो है कॉलोनिज्म का वो अलग अलग पड़ रहा था। जैसे ज़मींदार लोग थे वो लोग तो खुश थे, ठीक है, कुछ और लोग थे वो लोग कुछ ज़्यादा परेशानी में थे। अलग अलग ग्रुप पे अलग अलग इफेक्ट पड़ रहा था। तो महात्मा गांधी के लीडरशिप में जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, उन्होंने आ, कई सारे एफर्ट मारे ताकि इन ग्रुप्स को यूनाइट किया जा सके और एक मूवमेंट के तहत इनके खिलाफ लड़ा जाए। किनके खिलाफ लड़ा जाए? कॉलोनियलिज्म के खिलाफ, मतलब ब्रिटिशर्स के खिलाफ। ठीक है, तो इस चैप्टर में क्लास टेन का चैप्टर टू में हम जो स्टोरी है वो नाइनटीन ट्वेंटीज़ से पढ़ना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि क्योंकि इससे पहले का स्टोरी आपने शायद क्लास एट में पढ़ रखा है। ठीक है, तो इस चैप्टर में हम क्या क्या पढ़ेंगे, नाइनटीन ट्वेंटीज़ में क्या क्या घटना हुआ, उसके बाद दो बड़े बड़े मूवमेंट जिसका नाम है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट और दूसरा है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, इनके बारे में पढ़ेंगे। तो मेनली ये चैप्टर इन तीनों चीज़ के ही बारे में ही है। ठीक है, एक बार पढ़ लेते हैं लास्ट में। We will explore how the Congress sought to develop the national movement, how different social groups participated in the movement and how nationalism captured the imagination of the people. इस पूरे चैप्टर में हम समझेंगे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी उन्होंने कैसे नेशनल मूवमेंट को डेवलप किया, ठीक है, कैसे अलग अलग सोशल ग्रुप्स ने इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया और कैसे नेशनलिज्म लोगों को सोच को प्रभावित किया। इस पूरे चैप्टर में हम ये चीज़ समझेंगे। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहला टॉपिक है the first world war, Khilafat and non cooperation. इस टॉपिक में हमें तीन टॉपिक पढ़ना है। पहला तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का इफेक्ट क्या क्या हुआ, खिलाफत मूवमेंट क्या है क्या नहीं है, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट क्यों शुरुआत किया गया, इसका इफेक्ट क्या पड़ा, ठीक है, ये सब हमें देखना है। तो सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बारे में। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब से कब तक हुआ था? 1914 से लेकर 1918 तक। ये डेट ईयर याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो वॉर जब एंड हो गया ना, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब एंड हुआ तो क्या हुआ देखिए, the war created a new economic and political situation. एक नया इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशन उभर के आया इंडिया के सामने। Very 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 important line है ये। तो क्या क्या नया चीज़ क्रिएट हुआ देखिए, क्या क्या इफेक्ट पड़ा फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का इंडिया पे। Number one, it led to a huge increase in defence expenditure which was financed by war loans and increasing taxes. Custom duties were raised and income tax introduced. पहला इफेक्ट तो ये पड़ा कि ये वॉर में जो डिफेंस एक्सपेंडिचर है ये काफ़ी बढ़ गया, ठीक है, खर्चा तो करना ही पड़ेगा, वॉर लड़ने में खर्च होता ही है। तो इस खर्चा को पूरा कैसे किया गया, इसको फाइनेंस किया गया लोन्स लेकर, वॉर लोन्स जिसको बोलते हैं, और कुछ टैक्सेस बढ़ाकर। दो टाइप के टैक्सेस को यहाँ पे मेंशन किया गया है। सबसे पहला है कस्टम ड्यूटी। कस्टम ड्यूटी क्या होता है कि किसी भी कंट्री के अंदर आने वाला सामान या फिर बाहर जाने वाला सामान पे जो टैक्स लगता है ना, एक्सपोर्ट इंपोर्ट पे जो टैक्स लगता है उसको कस्टम ड्यूटी बोलते हैं। तो ये टैक्स को बढ़ा दिया गया, रेस्ड, और दूसरा इनकम टैक्स को इंट्रोड्यूस किया गया। ये पहला इफेक्ट पड़ा। समझ गए कि नहीं समझ गए? चलिए दूसरा इफेक्ट क्या है देखिए, through the war through the war years prices increased. ये वॉर ईयर्स मतलब 1914 से लेकर 1918 तक, इन सभी सालों में जो चीज़ों के जो दाम थे वो बढ़ते जा रहे थे। नियरली क्या हो चुके, डबल हो चुके थे बिटवीन 1913 एंड 1918। बोलने का मतलब है कि अगर 1913 में अगर आप कोई कॉपी खरीद रहे थे जो दस रुपये का था, तो वॉर ख़त्म होने का बाद वही कॉपी का दाम डबल हो गया, मतलब बीस रुपये में आपको वो कॉपी मिलेगा, इतना महंगाई बढ़ चुका था। Leading to extreme hardship for the common people, यानी आम आदमी के लिए ये काफ़ी काफ़ी डिफिकल्ट टाइम था ये। तो ये हो गया दूसरा इफेक्ट कि जो प्राइसेस था वो बढ़ चुके थे, ठीक है। आते हैं तीसरे इफेक्ट पे। Villages were called upon to supply soldiers and the forced recruitment in rural areas caused widespread anger. Called upon का मतलब होता है to ask to do something, किसी को कुछ काम करने के लिए बोलना। तो विलेजेस को बोल दिया गया कि आप लोग क्या करें कि सोल्जर सप्लाई करें, और ज़बरदस्ती लोगों को पकड़ पकड़ के आर्मी में भर्ती कराया जाने लगा। तो इस वजह से जो रूरल एरियाज था वहाँ पे काफ़ी गुस्सा आ चुका था इस ब्रिटिश के खिलाफ, ठीक है। ये हो गया तीसरा इफेक्ट। चौथा इफेक्ट पे आते हैं, देखिए इन 1918 19 और फिर 2021 crops failed in many parts of the country resulting in acute shortages of food. This was accompanied by an influenza epidemic. देखिए तो 1918, 19 और 20-21 में क्रॉप्स फेल हो गया, हो सकता है मानसून नहीं हुआ होगा अच्छे से, तो क्रॉप्स उतना अच्छा फसल नहीं दे पाया, ठीक है। तो यहाँ पे एक्यूट शॉर्टेजेस ऑफ फूड हो गया, और इसके साथ साथ खाना का कमी तो है ही, उसके साथ साथ देखिए क्या हो गया, एक वायरस है इन्फ्लुएंजा वायरस, वो उसका भी महामारी फैल गया पूरा। जैसे अभी कोविड फैला था उस समय क्या फैल गया था, इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक फैल गया था। तो यहाँ से भी काफ़ी इकोनॉमिक हार्डशिप लोगों को फेस करना पड़ा। As per 1921 census nearly 12 से 13 मिलियन लोग मर चुके थे ये फेमाइंस और एपिडेमिक के कारण। शॉर्टेजेस ऑफ फूड के कारण क्या होता है, फेमाइन मतलब भूखमरी होता है, और एपिडेमिक के कारण तो पता ही है एपिडेमिक बीमारी है, ठीक है। तो लोगों ने ये होप किया कि ये जो भी हार्डशिप है, ये जो भी हार्डशिप जो लोगों ने फेस किया है ये वॉर के बाद एंड हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। अब इसी स्टेज पे एक नया लीडर उभर के सामने आता है और एक नया मोड ऑफ स्ट्रगल लाता है ब्रिटिश के खिलाफ। वो लीडर कौन है, महात्मा गांधी है, ठीक है। इसको आगे करने से पहले यहाँ पे देख लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन कैसा बनेगा। क्वेश्चन तो इसी टॉपिक के ऊपर बनेगा कि आपसे बोलेंगे कि how did the first world war create new economic and political situation in India, explain with examples. तो आपको ये पॉइंट लिखना पड़ेगा, ठीक है। ये ब्लू एक पॉइंट, ये ग्रीन दूसरा, ये ब्लू तीसरा और ये ग्रीन चौथा, ठीक है। अगला टॉपिक है द आइडिया ऑफ सत्याग्रह। चलिए समझते हैं सत्याग्रह क्या है। Mahatma Gandhi return to India in January 1915। तो महात्मा गांधी इंडिया में जनवरी में आए 1915 में। एग्जैक्ट डेट का बात करें तो 9 जनवरी 1915। इसीलिए 9 जनवरी को हम लोग क्या सेलिब्रेट करते हैं, एनआरआई डे, प्रवासी भारतीय दिवस, ठीक है। उनको याद करते हैं जो इंडिया से बाहर रहते हैं लेकिन इंडिया का डेवलपमेंट में वो योगदान देते हैं, ठीक है। तो खैर महात्मा गांधी 9 जनवरी 1915 को इंडिया में आए। वो कहाँ से आए थे, देखिए साउथ अफ्रीका से आए थे।
He had come from South Africa where he had successfully fought the racist regime with a noble method of mass agitation which he called Satyagraha. Satyagraha, तो महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से आए थे और उन्होंने साउथ अफ्रीका में रेसिज्म के खिलाफ काफ़ी अच्छा लड़ाई लड़ा था, ठीक है। रेसिज्म मतलब वहाँ पे भी रंग के हिसाब पर, मतलब काला गोरा के हिसाब से भेदभाव किया जाता था ब्रिटिशर्स के द्वारा, तो इसके खिलाफ उन्होंने वहाँ पे लड़ाई लड़ा था और इस लड़ाई को लड़ने के लिए उन्होंने एक काफ़ी अच्छा मेथड यूज़ किया था जिसको बोलते हैं मेथड ऑफ मास एजिटेशन, या फिर उनके शब्दों में बोला जाए तो सत्याग्रह मेथड उन्होंने यूज़ किया था। अब ये सत्याग्रह क्या है उसी को समझते हैं, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान से समझिएगा। द आइडिया ऑफ सत्याग्रह, सबसे पहले तो ये वर्ड को समझिए, सत्याग्रह। सत्य मतलब तो आपको पता ही है, हिंदी वर्ड है ये सच, और आग्रह मतलब किसी को रिक्वेस्ट करना, मतलब आप सच को किसी को दिखवाना चाह रहे हैं, ठीक है, सच किसी को सुनवाना चाह रहे हैं, इसी को बोलते हैं सत्याग्रह। अब देखते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। The idea of satyagraha emphasize the power of truth and the need to search for truth. इसमें एम्फेसाइज किया गया, जोर दिया गया सच के पावर पर, ठीक है, और सच का खोज किया जाए। It suggested that if the cause was true, if the struggle was against injustice, then physical force was not necessary to fight the oppressor. ये काफ़ी मेन लाइन है यहाँ का, देखिए इसमें बोला गया कि अगर आपका रीज़न, कॉज जो है वो सच है, ठीक है, आप सही कॉज के लिए लड़ रहे हैं और आपका जो स्ट्रगल है वो इनजस्टिस के खिलाफ है, तो इसके लिए आपको कभी भी फिजिकल फोर्स का यूज़ करने का ज़रूरत नहीं है उस ऑपरेसर से लड़ने के लिए। तो कैसे लड़ेंगे हम लोग, देखिए। विदाउट सीकिंग वेंजियंस, वेंजियंस का मतलब होता है रिवेंज, बिना बदला लिए, बिना अग्रेसिव हुए एक सत्याग्रही उस बैटल को जीत सकता है एक मेथड को यूज़ करके जिसको बोलते हैं नॉन वायलेंस। बिना कोई हथियार चलाए भी इस मेथड, इस बैटल को जीता जा सकता है। ये कैसे कर सकते हैं, देखिए। This could be done by appealing to the conscience of the oppressor. ये काफ़ी मेन लाइन है। आप अपील कीजिए उस ऑपरेसर को और उसके मन को जीत लीजिए, ठीक है, उसका अंतरात्मा को आप अपील कीजिए कि आप खुद ही सोचिए कि आप गलत कर रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ उसको रियलाइज़ करवाइए, तब आपका जो ये लड़ाई है उसमें आपका जीत हो जाएगा। यही इस मेथड का मेन बेस है। People, including the oppressors, had to be persuaded to see the truth instead of being forced to accept truth through the use of violence. यहाँ पे काफ़ी अच्छा लैंग्वेज में लिखा गया है, देखिए जो लोग हैं इंक्लूडिंग द ऑपरेसर, इन लोग को क्या करना पड़ेगा, सच को दिखाना पड़ेगा। ये नहीं कि आप वायलेंस का यूज़ करके उनको उनको सच मनवा लिए, ये बात गलत होगा, ठीक है। आप उनको परसुएट कीजिए कि वो सच को देखे, तब उनको अपने अंतरात्मा से फील होगा कि हम लोग जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं, तब वो अपने आप आपको आप पे अत्याचार करना बंद कर देंगे, ठीक है। तो ये है सत्याग्रह का मेन कॉन्सेप्ट। उम्मीद करता है आपको समझ में आ चुका होगा कि आप, आपका जो भी ओपोनेंट है उसको अपील कीजिए, उसको सच सुनवाइए, उसको खुद ही महसूस होगा कि वो गलत कर रहा है, तो वो अपने आप वो गलत काम करना बंद कर देगा। ये है सत्याग्रह का कॉन्सेप्ट। तो एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है कि explain the idea of satyagraha according to Gandhi ji, तो आपको ये पूरा बात यहाँ पर लिखना पड़ेगा, ठीक है।
तो आफ्टर अराइविंग इंडिया, इंडिया में आने के बाद Gandhi ji successfully organise Satyagraha movement in various places. तो गांधी जी ने यही कॉन्सेप्ट का यूज़ करके, देखिए गांधी जी ने सत्याग्रह का ही यूज़ करके साउथ अफ्रीका में रेसिज्म के खिलाफ लड़ाई लड़ाई किया, लड़ा था। तो उन्होंने इंडिया में आते ही स्ट्रेट अवे इस मेथड को फॉलो करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो इंडिया में आते ही उन्होंने कई सारा सत्याग्रह मूवमेंट किया कई सारे प्लेसेस पे। तो आपको यहाँ पे तीन मेन सत्याग्रह मूवमेंट का नाम याद रखना है। सबसे पहला है चंपारण इन बिहार वाला, दूसरा है peasants of the Kheda district of Gujarat, इसका सत्याग्रह मूवमेंट, और तीसरा है अहमदाबाद कॉटन मिल वर्कर्स का सत्याग्रह। तो चलिए देखते हैं, ये ईयर याद रखिएगा 1917 में। 1917 में गांधी जी कहाँ गए? चंपारण में गए, बिहार का एक प्लेस है। यहाँ पे उन्होंने पीजेंट्स को इंस्पायर किया स्ट्रगल करने के लिए against the oppressive plantation system. मतलब यहाँ पे क्या था कि किसान का जो भी ज़मीन है, यहाँ का 15% लैंड पे इनको फोर्सली क्या बोला जाता था कि आप लोग यहाँ पे इंडिगो ग्रो करो, ठीक है, और वो एज अ टैक्स आप ब्रिटिशर्स को पे करो, बा, बाकी जो 85% लैंड है उसमें आप जो मर्जी वो ग्रो कर सकते हो। तो ये जो प्लांटेशन सिस्टम था ये काफ़ी बेकार था किसानों के लिए, इसीलिए गांधी जी यहाँ पे सत्याग्रह मूवमेंट लॉन्च किए, ठीक है, और उनको यहाँ पे सक्सेस भी मिला। इसके बाद देखिए फिर 1917 में ही organised a Satyagraha to support the peasants of the Kheda district of Gujarat. यहाँ पे हुआ क्या था कि क्रॉप फेलियर हो गया था, उसके बाद प्लेग एपिडेमिक फैल चुका था, इस वजह से जो पीजेंट्स थे खेदा डिस्ट्रिक्ट के, ये लोग रेवेन्यू नहीं पे कर पा रहे थे गवर्नमेंट को, और ये लोग डिमांड कर रहे थे कि थोड़ा सा रिलैक्सेशन दे दिया जाए रेवेन्यू कलेक्शन में। तो यहाँ पे भी गांधी जी ने इनका हेल्प किया सत्याग्रह मूवमेंट लॉन्च करके, ठीक है। इसके बाद 1918 में गांधी जी कहाँ गए? अहमदाबाद गए, और यहाँ पे एक सत्याग्रह मूवमेंट लॉन्च किया again amongst the cotton mill workers. फिर यहाँ पे इनको भी हेल्प मिला। तो ये तीन मूवमेंट का नाम याद रखना है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन कैसा बनेगा देखिए, सबसे पहले तो आपसे पूछेंगे कि in which year and place did Mahatma Gandhi organise Satyagraha for the first time in India. सबसे पहली बार सत्याग्रह कहाँ पे लॉन्च हुआ था? तो 1917 में चंपारण इन बिहार में, ठीक है, ये पहला क्वेश्चन बनेगा। फिर दूसरा क्वेश्चन बनेगा कि name two main Satyagraha movement organised by Mahatma Gandhi successfully in favour of peasants in 1916 and 1917, ठीक है। तो दो ठो पीजेंट मूवमेंट का नाम बताइए, तो दो ठो पीजेंट मूवमेंट का नाम यही हो जाएगा चंपारण इन बिहार वाला मूवमेंट, और दूसरा हो जाएगा peasants of the Kheda district of Gujarat, ठीक है। दोनों को लिख देना है पूरा, समझ गए यहाँ से क्वेश्चन कैसा बनेगा। चलिए।
Social Hub.